नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के सरकारी स्कूलों के छात्रों को 15 नवंबर तक हर हाल में पोशाक देने का आदेश। Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने हर हाल में सरकारी स्कूलों के सभी बच्चों को 15 नवंबर तक पोशाक उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने पोशाक की राशि डीबीटी के माध्यम से बच्चों के बैंक खाते में शीघ्र भेजने को कहा है ताकि बच्चे समय से पूर्व पोशाक खरीद सके। सचिव ने शुक्रवार को सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षकों की जेसीईआरटी रातू में हुई बैठक में स्पष्ट रूप से कहा है कि विभाग के दिशा निर्देश का अनुपालन दी गई समय सीमा के अंदर होना चाहिए। बैठक में सभी Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद, माध्यमिक शिक्षा निदेशालय तथा प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के भी पदाधिकारी उपस्थित थे। पदस्थापना के बाद सचिव की जिला के पदाधिकारियों के साथ यह पहली बैठक थी। बता दें, सचिव ने पदाधिकारियों को सभी स्कूलों में रंग रोगन का कार्य भी हर हाल में 15 नवंबर तक पूरा करने के दिशा निर्देश दिए हैं। Jharkhand को जल्द मिलेगी 200 अत्याधुनिक एम्बुलेंस। Jharkhand में 2017 से निःशुल्क एम्बुलेंस सेवा 108 चल रहा है। इन एम्बुलेंस में से कई एम्बुलेंस अब खराब की स्थिति में है। ऐसे में Jharkhand की सरकार जल्द ही राज्य को 70 करोड़ की लागत से 200 से अधिक अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस एम्बुलेंस की सौगात देने जा रही है। बता दें, ये एम्बुलेंस मध्य प्रदेश के इंदौर शहर से बनकर Ranchi लाई जा रहे हैं। एम्बुलेंस को लाने का काम भी शुरू हो गया है। Ranchi के नामकुम स्थित स्वास्थ्य मुख्यालय में इन एम्बुलेंसों को अभी रखा गया है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि सरकार की पहली प्राथमिकता राज्य के लोगों को बेहतरीन स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराना है। इसके लिए जरूरी है कि बीमार व्यक्ति, गर्भवती महिलाओं और सड़क दुर्घटना के समय घायल लोगों को तत्काल अस्पताल पहुंचाया जाए। अस्पताल पहुंचने तक उन्हें एम्बुलेंस में ही जीवन रक्षक उपकरण की सुविधाएं मिल सके। Ranchi में रोजगार मेला, 10 लाख युवाओं को सरकारी नौकरी देने का लक्ष्य। आज़ादी के अमृत महोत्सव के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 10 लाख युवाओं को सरकारी नौकरी देने के लिए रोजगार मेला का शुभारंभ हुआ। Ranchi स्थित सीसीएल के दरभंगा हाउस सभागार में कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस रोजगार मेला की विधिवत शुभारंभ की। केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा के हाथों Ranchi से 25 अभ्यर्थियों को इस रोजगार मेला के माध्यम से नियुक्ति पत्र भी सौंपा गया। बता दें, प्रथम चरण में चयनित पचहत्तर हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र वितरित किया जाएगा। Ranchi स्थित सीसीएल के दरभंगा हाउस सभागार में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के अलावे Ranchi लोकसभा सांसद संजय सेठ, राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, आदित्य साहू, सांसद सुदर्शन भगत, विधायक समरी लाल, Ranchi विधायक सीपी सिंह भी मौजूद रहे।
पाँच नवंबर से Jharkhand के सभी स्कूलों में चलेगा किक फॉर Jharkhand. खेलों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से राज्य सरकार का शिक्षा विभाग बड़े स्तर पर खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन करने जा रहा है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की ओर से किक फॉर Jharkhand नाम से यह प्रतियोगिता पाँच नवंबर से शुरू होकर पंद्रह दिसंबर तक चलेगी। इसमें प्राथमिक, मध्य, माध्यमिक और हाई स्कूलों के अलावा कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय व मॉडल विद्यालय के विद्यार्थी भाग लेंगे। बता दें, जेईपीसी ने इसके आयोजन के लिए पूरा शेड्यूल जारी कर दिया है। सरकारी स्कूल में अध्ययनरत विद्यार्थियों के बीच अनुशासन, नेतृत्व क्षमता का विकास, टीम भावना, प्रतिस्पर्धा की भावना व निर्णय लेने की क्षमता समेत सर्वांगीण विकास की अवधारणा के साथ प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। Jharkhand के होमगार्ड के लिए खुशखबरी, सरकारी कार्यालयों में तैनाती की सख्त आदेश। गृह रक्षा वाहिनी सह अग्निशमन की एडीजी सुमन गुप्ता ने गृह रक्षा वाहिनी के सभी जिला समादेष्टा को सख्त आदेश दिया है कि वैसे सरकारी कार्यालय जहां निजी सुरक्षा गार्ड लगाए गए हैं, वहां उनके स्थान पर गृह रक्षकों की तैनाती सुनिश्चित कराएं। एडीजी ने यह भी कहा है कि पूर्व में भी अनुपालन पर रिपोर्ट मांगी गई थी, लेकिन अब तक रिपोर्ट नहीं मिली, जो कार्य प्रणाली की उदासीनता को दिखा रही है। एडीजी के आदेश पर गृह रक्षा वाहिनी सह अग्निशमन के डीआईजी ने शुक्रवार को इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। बता दें, जारी आदेश के अनुसार गृह विभाग ने 12 अप्रैल 2021 और 27 अगस्त 2022 को एक पत्र जारी किया था कि राज्य सरकार के किसी भी विभाग में सुरक्षा कार्य के लिए निजी सुरक्षा गार्डों को नहीं लगाएं और आवश्यकता अनुसार गृह रक्षकों को ही प्रतिनियुक्त पर लेकर सुरक्षा कार्य में लगाएं। Jharkhand में भड़की कुर्मी आंदोलन। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति का निर्णय कैबिनेट में पारित होने के बाद Jharkhand एवं बंगाल में कुर्मी जाति को आदिवासी की सूची में शामिल करने का आंदोलन तेज हो चुका है। बता दें, Jharkhand के कोल्हान से लेकर बंगाल के पुरुलिया इलाके तक में जबरदस्त ढंग से रेल रोको आंदोलन पर कुर्मी समाज ने Jharkhand, बंगाल एवं केंद्र सरकार को अल्टीमेटम भी दे दिया है। समाज ने कोयलांचल में भी आंदोलन का बिगुल फूंक दिया है। समाज के नेता शहर से लेकर गांव तक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन व केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा पर निशाना साध रहे हैं। वहीं भाजपा एवं झामुमो के सभी सांसद एवं विधायक इनके इशारे पर हैं। बता दें, कुर्मी समाज के इस आंदोलन को अब आजसू ने अपना आंदोलन बना लिया है। आजसू के नेता कुर्मी संगठनों के नाम पर इस मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। अमन साव से जुड़े दो दर्जन ठिकानों पर Jharkhand एटीएस का छापा। पलामू जेल में बंद अपराधी अमन शाह व dumka जेल में बंद सुजीत सिन्हा के दो दर्जन ठिकानों पर Jharkhand पुलिस के आतंकवाद निरोधक दस्ते की टीम ने शनिवार की सुबह से ही छापेमारी तेज कर दी है। ये ठिकाने पलामू, गढ़वा, चतरा, हजारीबाग, रांची, रामगढ़ व लातेहार आदि जिलों में है, जो इन दोनों अपराधियों के सगे संबंधियों व सहयोगियों से संबंधित है।
इन अपराधियों पर आरोप है कि ये जेल में रहते हुए अपने सहयोगियों के माध्यम से राज्य के कारोबारियों, कोयला क्षेत्र में ठेकेदारों आदि से रंगदारी वसूलने के लिए धमका रहे हैं। इधर Jharkhand एटीएस को राज्य सरकार ने संगठित अपराध के विरुद्ध अभियान चलाने व प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई करने की शक्ति दे दी थी। इससे पहले इस दस्ते ने कुख्यात अमन श्रीवास्तव गैंग के विरुद्ध बड़ी कार्रवाई करते हुए पहले आर्थिक रूप से तोड़ा और उसके बाद श्रीवास्तव गैंग के कई गुर्गों सहयोगियों को सलाखे तक पहुंचाया है। नीतीश से आगे निकले cm Hemant, बिहार में पाँच करोड़ तो Jharkhand में तीस करोड़ सब्सिडी। Jharkhand में इथेनॉल के उत्पादन को लेकर बनी नीति को राज्य कैबिनेट से स्वीकृति मिल गई है। नई व्यवस्था में Jharkhand में इससे संबंधित फैक्ट्री खोलने पर निवेशक को तीस करोड़ रुपए तक की सब्सिडी दी जाएगी। यह राशि बिहार में अधिकतम सब्सिडी की सीमा पाँच करोड़ से छह गुना अधिक है। बिहार में कैपिटल सब्सिडी की अधिकतम सीमा कुल निवेश के हिसाब से पंद्रह प्रतिशत अथवा पाँच करोड़ रुपए है, जबकि Jharkhand में कुल निवेश के हिसाब से पच्चीस प्रतिशत अथवा अधिकतम तीस करोड़ रुपए तक की सब्सिडी दिए जाने का प्रावधान है। इसके अलावा नई एमएसएमई इकाइयों को कुल ऋण राशि के हिसाब से छः प्रतिशत प्रति वर्ष के हिसाब से इंटरेस्ट सब्सिडी भी दी जाएगी। यह राशि अधिकतम तीन करोड़ रुपए तक की होगी। Jharkhand में धौस धमकी का खुला खेल, रिम्स के सीसीटीवी फुटेज से खुलासा। Jharkhand में एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में गिरफ्तार पंकज मिश्रा की मुश्किलें और बढ़ सकती है। बता दें, न्यायिक हिरासत में रिम्स में इलाजरत पंकज मिश्रा के दो करीबियों से पूछताछ के बाद ईडी ने रिम्स के पेइंग वार्ड का सीसीटीवी फुटेज मांगा है। ईडी की रडार पर डीसी, एसपी सहित कई अफसर हैं जो लगातार उनके संपर्क में थे। एक दिन पहले ईडी ने पंकज मिश्रा के दोनों चालकों चंदन यादव व सूरज पंडित को हिरासत में लिया था। दोनों पंकज मिश्रा की साहेबगंज के एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी से अवैध तरीके से मोबाइल पर बात करा रहे थे। इसी वक्त ईडी ने उन्हें पकड़ा। दोनों से पूछताछ के बाद ईडी ने उन्हें छोड़ दिया है। रांची की तर्ज पर मेदिनीनगर में चलेगी पिंक सिटी बसें। पलामू जिले के मेदिनीनगर की सड़कों पर रांची की तर्ज पर अब पिंक सिटी बसें दौड़ेंगी। बता दें, बस क्रय करने से संबंधित प्रक्रिया हो रही है। बस संचालित करने के लिए नगर निगम मार्गों का सर्वे कराया जाएगा। उक्त आशय का निर्णय नगर निगम की आयोजित बोर्ड की बैठक में लिया गया। इसकी अध्यक्षता महापौर अरुणा शंकर व संचालन नगर आयुक्त समीरा एस ने किया। बता दें, Jharkhand की Hemant सरकार ने मेदिनीनगर को चार अदद पिंक सिटी बस का तोहफा दिया है। इसके लिए दो करोड़ तेईस लाख संतावन हजार पाँच सौ उनहत्तर रुपये की मंजूरी दी गई थी। इधर शहरवासियों का वर्षों का इंतजार अब समाप्त हो गया है।
बूढ़ा पहाड़ के बाद Jharkhand के लातेहार में नक्सलियों का नया ठिकाना। ऑपरेशन ऑक्टोपस के तहत पुलिस ने लातेहार और छत्तीसगढ़ की सीमा पर स्थित बूढ़ा पहाड़ को नक्सलियों के कब्जे से मुक्त करा लिया है। इस बीच खुफिया एजेंसी को सूचना मिली है कि बूढ़ा पहाड़ से भागने के बाद शीर्ष नक्सली लातेहार जिला के गारू थाना स्थित एक पहाड़ी इलाके को अपना नया ठिकाना बना रहे हैं। इलाके में जिन बड़े नक्सलियों की सक्रियता की जानकारी मिली है, उनमें नवीन, संदीप, मार्कुस, बाबा सहित अन्य शामिल हैं। उनकी सुरक्षा में कुछ साथी नक्सली भी कैंप कर रहे हैं। बता दें, Jharkhand पुलिस को यह भी सूचना मिली है कि जहां नक्सली एकत्र हो रहे हैं, उसके आसपास ग्रामीण भी रहते हैं, इसलिए पुलिस को नक्सलियों के खिलाफ कार्रवाई करने में थोड़ी परेशानी हो रही है। दिवाली के अगले दिन लगेगा सूर्य ग्रहण। पंच महापर्व दिवाली पर इस बार कई परंपराएं टूटने वाली हैं। बता दें, परंपरा और तिथि के अनुसार दिवाली के अगले दिन गोवर्धन पूजा व अन्नकूट मनाने का रिवाज रहा है, लेकिन इस बार यह परंपरा टूटने वाली है। जन्म कुंडली, वास्तु व कर्मकांड परामर्श के विशेष आचार्य पंडित चेतन पांडे ने बताया है कि इस बार दीपावली के अगले दिन गोवर्धन पूजा नहीं होगी। कारण है कि दिवाली के अगले दिन इस बार खंडग्रास सूर्य ग्रहण लग रहा है। 27 साल बाद दीपों का महापर्व दिवाली इस बार सूर्य ग्रहण लग रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.